स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और ये वीडियो अब के लिए आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्लास टेंथ विद्यार्थी जो है ना साइंस कंटेंट के बाद जो objective का टेंशन लेकर के बैठे हुए थे, बिल्कुल objective का टेंशन ख़त्म कर लीजिए। क्यों? क्योंकि Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म से डेली बाय डेली objective जो है ना साइंस का प्रत्येक लेसन का जो है ना वीडियो अपलोड किया जा रहा है। अगर आप इस Gyapan Academy प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे ना तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि इसमें कोई पैसा नहीं लग रहा है, कोई चार्ज नहीं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और आपको बता दें कि जितने भी ये objective हम लोग करा रहे हैं ना, लास्ट में इसका पूरा का पूरा नोट्स हम लोग दे देंगे। तो आप क्यों ना वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक बढ़िया से समझ लेता कि नोट्स बांटने के बाद उसमें आंसर जो है ना आप डायरेक्ट फटाफट लगाते जाएंगे। ध्यान रहे कि ये अभी objective हम लोग वन लाइनर के थ्रू आपका क्लियर कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद वैकल्पिक objective होगा जिसमें चार ऑप्शन होंगे और उसमें से एक को सही लगाना होगा और वो लाइव के थ्रू किया जाएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, Chemistry का अभी तक हम लोग क्या किए हैं, रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण नामक चैप्टर को समाप्त कर लिया, उसका objective, अम्ल क्षारक एवं लवण का भी कर लिए, धातु अधातु का भी कर लिया। आज के इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जहां से बहुत ज़्यादा objective बनता है और बहुत ज़्यादा objective क्वेश्चन पूछा जाता है, वो है आपका जाना माना एकदम चहीता चैप्टर कार्बन एवं उसके यौगिक। अगर इसको कंटेंट को पढ़ना होगा ना, इस कंटेंट को पढ़ना होगा कि सर इसका पाठे पढ़ा देते तो बेहतर होता, तो मैं पढ़ाया हूँ, इसमें नो बहाना, ठीक है ना, there is no excuse, ठीक है। आप चाहें तो उस कंटेंट को भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि कंटेंट से भी क्वेश्चन पूछेगा आपसे और objective माने भरपूर इससे पूछता है, माने कंटेंट से भी खूब क्वेश्चन पूछता है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछता है और objective भी। तो आज के इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जहां से बिहार बोर्ड खूब सारा क्वेश्चन बनाता है कार्बन उसके यौगिक नाम के चैप्टर से, जहां से क्वेश्चन उठाता है ना, वही क्वेश्चन वन लाइनर के थ्रू आपका objective क्लियर करने वाला है। ये वीडियो काफ़ी मज़ेदार और इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्यों? क्योंकि ये कार्बन एवं उसके यौगिक नाम का जो चैप्टर है ना, ये काफ़ी जो है ना आपके एग्जाम के लिए कारगर साबित होने वाला है और इसी से सब्जेक्टिव और objective सबसे ज़्यादा बिहार बोर्ड पूछता है। तो क्यों ना अभी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और पावरफुल साबित होने वाला है। तो चलिए बिना देर के कार्बन एवं उसके यौगिक नाम के चैप्टर से जितना भी objective इंपॉर्टेंट बन जाने वाला है 2025 बोर्ड को एकदम बिल्कुल जो है ना टारगेट करना है, एकदम बिहार टॉप बनना है साइंस में एकदम जो है ना, सुनिए ध्यान से, साइंस में अगर पंचानवे प्लस का सोच लिए हैं तो Gyapan Academy से जुड़ जाइए। जो नहीं जुड़े हैं वो भी जुड़ जाएं, जो नए नए वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इसके objective को देख लेते हैं।
तो यहाँ पर नेक्स्ट चैप्टर की बात करें तो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है कार्बन तथा इसके यौगिक। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसे कि मैंने कंटेंट वाली वीडियो में ही ऑलरेडी आपको बता दिया था कि ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके क्वेश्चन और objective, यानी बोले तो क्वेश्चन में सब्जेक्टिव हो चाहे objective हो, ये दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। अभी फ़िलहाल हम objective वन लाइनर करा रहे हैं, इसके बाद हम जो है ना ऑप्शनल क्वेश्चन कराएंगे, जो कि एक भी क्वेश्चन objective इस चैप्टर से छूटने वाला नहीं है। यहाँ पर पहला प्रश्न देखेंगे कि जीवन शक्ति का सिद्धांत कब और किसने दिया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा 1815, ठीक है ना, बर्जिलियस ने किया था, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न देखेंगे कि यूरिया का संश्लेषण किस वैज्ञानिक ने किया, तो वोलर ने, ठीक है। प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक यौगिक है N H two bond C O bond N H two, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे ज़रा, एसिटिक अम्ल का संश्लेषण किसने किया, तो कोल्बे ने, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, मेथेन का संश्लेषण किसने किया, ठीक है, तो बर्थेलो ने, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पर, अब तक कितने कार्बनिक यौगिक प्रयोगशाला में बनाए जा चुके हैं, मतलब देखिए एकदम जीरो लेवल से एडवांस लेवल तक का क्वेश्चन है इसमें, तो एक करोड़ साठ लाख से अधिक, ठीक है। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ से बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से objective आना ही आना है, ये क्वेश्चन अब आपके सामने आ रहा है। मतलब स्टार्टिंग से को नहीं कहा जाता है कि जीरो लेवल, यानी क ख ग घ से लेकर के पूरे जो है ना आ, क्या बोलते हैं, अक्षर से जो शब्द बनते हैं, शब्द से जो है ना वाक्य बनते हैं, वाक्य से पूरी कहानी बनते हैं। तो जिस तरीके से धीरे धीरे जो लेवल हाई होते हैं उसी हिसाब से क्वेश्चन का लेवल हाई होते जा रहा है। यहाँ पर देखिए सातवां प्रश्न जो आपके एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा, एल्केन का सामान्य सूत्र, ठीक है ना। क्या प्रश्न है कि एल्केन का सामान्य सूत्र क्या है, तो C N H two N plus two. Alkene का सामान्य सूत्र क्या है, तो C N H two N. और एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या है, तो ये है C N H two N minus two. आपसे एल्केन, एल्कीन या एल्काइन ये तीनों में से किसी एक का प्रश्न जरूर पूछ ही लेता है और इस बार भी पूछने वाला है, पिछले बार भी पूछा था। देखिए जिस साल एल्केन का पूछ देगा उसका अगले दिन एल्कीन का पूछेगा, उसके अगले दिन एल्काइन का, मतलब एल्केन एल्कीन एल्काइन से पूछता ही पूछता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखेंगे कि हाइड्रोजन और कार्बन के साझा द्वारा बने यौगिक को कहते हैं, क्या कहते हैं, हाइड्रोकार्बन। ग्यारह नंबर प्रश्न, कार्बन की संयोजकता चार होती है इसलिए इसको क्या कहते हैं, टेट्रावैलेंट। अच्छा देखिए चार होती है इसलिए टेट्रावैलेंट कहते हैं, ठीक है ना। तो अगर तीन होती तो, तो देखिए पहला को कहते हैं, कार्बन के पास अगर एक परमाणु आ जाए तो मोनो, दो, दो आ जाए तो मोनो के बाद डाई, तीन आ जाए तो ट्राई, और चार आ जाए तो टेट्रा। इसलिए कार्बन के वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार होती है, इसलिए इसे टेट्रावैलेंट के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे आपके स्क्रीन पर है, खुली श्रृंखला वाले संतृप्त तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को कहते हैं क्या चीज़, एलिफैटिक यौगिक कहते हैं। एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या है, तो C N H two N plus one alkyl का, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे, पृथ्वी पर कार्बन कितना प्रतिशत पाया जाता है, तो zero point zero two percent, ठीक है ना। इसके बावजूद भी अपने जीवन में कार्बन की सबसे अधिक उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, वायुमंडल में कार्बन कितना प्रतिशत है, तो zero point zero three percent. अच्छा देखिए, यहाँ पर सबसे ज़्यादा विद्यार्थी जो है ना, आ, वो अगर आप ट्वेल्व फेल मूवी देखे होंगे, क्वेश्चन क्या था, देखिए ये बेचारा क्या करता है ना कि ये जाता है तैयारी करके टेररिज्म के बारे में, और क्वेश्चन क्या आ गया रहता है टेररिस्ट के बारे में। तो टेररिज्म और टेररिस्ट देखिए जो दिमाग में आप रख करके जाएंगे ना वही चीज़ दिखाई देने लगता है, ठीक है ना। अब आप तो zero point zero two percent सिर्फ याद करके गए हैं और आपसे ये नहीं पूछ रहा है कि पृथ्वी पर कार्बन की कितनी प्रतिशत मात्रा है, आपसे पूछ देता है वायुमंडल में कितना प्रतिशत है, आप जीरो पॉइंट जीरो टू लगा करके आ जाते हैं। बट यहाँ पर आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है देखिएगा, कार्बनिक यौगिक में तत्वों के संयोग का, ठीक है ना, आधा होता है प्राय सहसंयोजकता, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखेंगे C H three C H two O H यानी कि मेथ एथ, एथेनॉल का है ये। अगर कार्बन की संख्या एक है तो और लास्ट में ओ एच आएगा तो ऑल है, यानी एल्कोहल ग्रुप का है, तो मेथेनॉल हो सकता था। लेकिन यहाँ C H three C H two O H है यानी कि एथेनॉल है। C H three O C H three किस प्रकार के समायोजी है, तो ये है क्रियाशील समावयी, ठीक है। अगर यहाँ पर देख लेंगे अगला अणुसूत्र सी फाइव एच बारह में कितने श्रृंखला समावयी हो सकते हैं, यानी कार्बन श्रृंखला माने समावयी संरचना से कुछ प्रश्न आ जाएंगे कि सी फाइव एच बारह के कितने समावयी बन सकते हैं, यानी कि जैसे मान के चलिए कि बनता है किस तरीके से, एक नॉर्मल बनता है, एक आइसो बनता है, एक नियो बनता है। सपोज मान करके चलिए कि carbon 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 अगर लंबा ही चैन बनाकर चला जाए, इसके साथ अगर हाइड्रोजन जुड़ा रहे तो यूँ समझ लेना कि ये नॉर्मल हाइड्रोकार्बन है। लेकिन अगर नॉर्मल के बाद अगर आइसो की बात आ जाए तो यहाँ क्या करेगा, कार्बन कार्बन कार्बन, ठीक है ना, और उसके बाद से क्या बनेगा, चरकोर बनेगा। और नियो की बात आ जाए, नियो की बात आ जाए तो यहाँ देखिए ये तीन मुहानी बनाएगा, ठीक है ना। तो नॉर्मल आइसो नियो ये हो गया आपका। तो देखिएगा यहाँ पर क्या होता है ना कि आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि अणुसूत्र सी फाइव एच बारह के कितने श्रृंखला समावी है, तो तीन हो सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए हीरे में कार्बन परमाणु को बांधे रखने वाले कौन से बंध है, तो सहसंयोजी बंध है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पर कौन सा हाइड्रोकार्बन कमरे के ताप पर ठोस है, तो C two O H U T, ठीक है ना। यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है, बट इस क्वेश्चन को छोड़ते हैं, ठीक है ना। ये क्वेश्चन हालांकि उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है ना, लेकिन फ़िलहाल मैं यही कहूँगा कि इस क्वेश्चन का आ, सही आंसर अगर आप लोग पूछना चाहें तो मैं कमेंट में बता दूंगा, हालांकि ये क्वेश्चन उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं थोड़ा सा उस क्वेश्चन के साथ ही, और उसका आंसर भी मेरे को थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है। कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया करके क्या देता है, तो एथाइन देता है। यहाँ पर अगला प्रश्न देखेंगे बाईस नंबर, कठोर साबुन का अणुसूत्र होता है सी सत्रह एच पैंतीस C O O N A, last में सोडियम। मुलायम साबुन का अणुसूत्र तो सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ के। अब देखिए मुलायम रहेगा तो के रहेगा, पोटेशियम रहेगा, और थोड़ा सा हार्ड रहेगा, ठीक है ना, तो सोडियम लास्ट में रहेगा, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं अगला प्रश्न, अपमार्जक का अणुसूत्र होता है सी एटीन एच उनतीस एन ए ओ पैंतीस, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, किसके जल अपघटन में मेथेन बनता है, तो यहाँ हो जाएगा आपके क्या चीज़ A L U C three, ठीक है ना। जब एथेनॉल को सांद्र H two S O four के साथ गर्म किया जाता है तब बनता है सी टू एच फोर, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है ना कि ए एल यू नहीं है, ये आपको बता दें A L, A L four है, ठीक है ना, और सी थ्री है, ठीक है ना, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। उसके बाद से बात करते हैं आ, कौन सा एल्कोहल जल में सबसे कम विलय है, तो C H three C H two C H two C H two O H, ठीक है, और बीच में बॉन्ड भी लगा रहेगा तो आप उस पर ध्यान देंगे। एल्कोहल बनाने में शर्करा का किण्वन किस क्रिया से होती है, तो एंजाइम द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखेंगे उनतीस नंबर, ओ एलोइक एसी एस्टेरिक पैमेटिक और पैमेटिक अम्ल है तो वसीय अम्ल। मेथेन सी एच फोर किसका उदाहरण है, तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन का, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, किसमें विद्युत संयोजक बंधन पाया जाता है, तो एन ए सी एल का, यानी सोडियम क्लोराइड का, ठीक है ना। फ्लोरीन, फ्लोरीन का माने फ्लोरीन, फ्लोरीन की आकृति किसके जैसी होती है, तो फुटबॉल की तरह होती है, ठीक है ना। डालडा में उपस्थित वसा अम्ल किस प्रकृति का होता है, तो संतृप्त होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, हीरा और ग्रेफाइट किससे बने होते हैं, तो कार्बन के अणुओं से। कोयले के भंजक आसवन के पश्चात बना अवशेष कहलाता है कोक। कार्बन का कौन सा अपरूप सबसे कठोर होता है, तो हीरा होता है, ठीक है। तो यहाँ पूरा का पूरा प्रश्न समाप्त हो गया। ये चैप्टर से जितना भी objective बनना था आपके बीच मैंने शेयर कर दिया।
तो उम्मीद करते हैं कि ये जो चैप्टर से जितना भी objective था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और पावरफुल लगा होगा। आपके Board exam में सबसे ज़्यादा इसी लेसन से objective और सब्जेक्टिव पूछा जाता है, इसीलिए मैंने इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे ढंग से
जो है ना आपको समझाने की कोशिश किया, बहुत ही अच्छे ढंग से वन लाइनर objective क्लियर करने की कोशिश किया। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल लगा होगा। तो क्यों ना गुरुदक्षिणा के रूप में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और अभी तक लाइक नहीं किए होंगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और तो और अंत में एक काम करके ज़रूर जाइए, थोड़ा सा समय बस लगेगा, मतलब in a second in a moment की बात बता रहे हैं कि इस वीडियो का लिंक उठाइए और आप अपने व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिए, ताकि आपसे जुड़े जितने भी व्यक्ति हैं जो बिहार बोर्ड 2025 यानी class tenth Bihar board 2025 की जो तैयारी कर रहे हैं वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।